नमस्कार दोस्तों, आपका स्वागत है Sarkari Gyan 4 You में। दोस्तों आप सब कैसे हैं? उम्मीद है बहुत बढ़िया होंगे और आपकी तैयारी बहुत अच्छे लेवल की चल रही होगी। दोस्तों आज मैं बात करने वाला हूं वीडियो री एग्ज़ाम को लेकर और अधिक समय वेस्ट ना करते हुए सीधा मुद्दे की बात कर लेता हूं। दोस्तों ये जो आपके सामने शब्द लिखा है नॉर्मलाइजेशन, इस पॉइंट को मेरा याद रखना और जिस दिन डीवी का परिणाम आएगा आप मुझे याद करोगे, ये मैं आपसे वादा करता हूं। जी हाँ दोस्तों, क्योंकि नॉर्मलाइजेशन बहुत अच्छा खासा रोल इस भर्ती में निभा रहा है और जो बात मैंने आपसे एग्ज़ाम होने के बाद कही थी ना, वो बात आज भी मेरी कायम है, है ना। और मैं अपनी उस बात पर आज भी अडिग हूँ और डटा हुआ हूँ, ठीक है। अपनी बात से मैं कभी पलटता नहीं हूं और जो मुझसे बहुत पहले जुड़े हैं वो जानते होंगे अच्छे से। दोस्तों ये शब्द जो है इस भर्ती में अच्छा खासा रोल निभाने वाला है शिफ्ट वाइज, ठीक है। और मैं आपको बता दूं, मैंने आपसे एक बात कही थी दो तीन महीने पहले कि 15 से 20 नंबर तक का डिफरेंस आपको देखने को मिलेगा नॉर्मलाइजेशन में, और बिल्कुल वही होता हुआ मुझे दिखाई दे रहा है। और कुछ जानकारी मुझे मिली है, तो जानकारी यही है कि भैया इतना डिफरेंस वाकई में आ रहा है। जी हाँ दोस्तों, आपने बिल्कुल ठीक सुना है और जो जानकारी आपको दे रहा हूँ बिल्कुल ऑथेंटिक है और हंड्रेड परसेंट कन्फर्म है, ठीक है। समझने वाला समझ गया, अब ना समझा वो अनाड़ी। तो भैया जब डीवी का परिणाम आएगा तो देख लेना मेरी बात गलत साबित नहीं होगी। दोस्तों क्योंकि जब मैंने पहली बार ये कहा था कि इस भर्ती में नॉर्मलाइजेशन नहीं होगा, तो बहुत सारे छात्रों ने मुझे गालियां भी दी थी कि आपको कुछ नहीं पता है, जिस दिन इस भर्ती का नोटिफिकेशन जारी हुआ था उस टाइम पर ये नियम नहीं था, और आ, क्या बोलते हैं कि विज्ञापन आने के बाद फिर नियम बदल नहीं सकते भर्ती के बीच में, ये वो वगैरह वगैरह। आज सभी छात्रों ने कहना शुरू कर दिया है, उन्हीं छात्रों ने, और वो सभी छात्र जो मुझे शुरू में गाली दे रहे थे ना, आज वो सभी छात्र मान चुके हैं कि हाँ वाकई में इस भर्ती में नॉर्मलाइजेशन होगा, ठीक है। तो शुरू में आप मुझे गाली दे रहे थे, लेकिन आज आप मान चुके हो कि हाँ होगा। और मैं आपसे बता रहा हूं कि छब्बीस और सत्ताईस जून के बाद मैं ही एक पहला यूट्यूबर हूं जिसने सबसे पहले ये कहा था कि इस भर्ती में होगा नॉर्मलाइजेशन, लेकिन आपको भरोसा नहीं था। और बाकी आज पूरे उत्तर प्रदेश का हर यूट्यूबर बोल रहा है कि नॉर्मलाइजेशन होगा, जो मैंने आपको बात अट्ठाईस जून को बता दी थी।
ठीक है। और ये जो बोल रहा हूँ ना फंडा कि इस भर्ती में ये शब्द जो होगा बहुत अच्छा खासा रोल निभा रहा है, बिल्कुल आयोग के अंदर की खबर आपको मैं दे रहा हूँ और इतनी सीक्रेट खबर कोई भी यूट्यूबर आपको नहीं दे पाएगा। नॉर्मलाइजेशन जो होता है इस भर्ती में काफ़ी डिफरेंस पैदा कर रहा है और बस मैं इतना बता सकता हूँ, आगे आपसे कुछ नहीं कह सकता। जो आप समझ जाएंगे तो आप समझदार हैं, ना समझे वो अनाड़ी, ठीक है। और उम्मीद करता हूँ आप समझ गए होंगे, है ना। ज़्यादा अंदर की बात मैं आपसे नहीं कह सकता। अब देखिए बात कर लेता हूँ डीवी कट ऑफ को लेकर। तो डीवी का जो कट ऑफ इसका है काफ़ी कम रहेगा, ठीक है। और जिस दिन परिणाम आएगा आपको फील हो जाएगा, आप समझ जाओगे कि हाँ मेरी बात कितनी सही थी, ठीक है। और आप खुद अनुमान लगा लोगे, क्योंकि मैंने इस भर्ती में एक सौ पचानवे नंबर अंतिम कट ऑफ बोला हुआ है, फाइनल कट ऑफ। अब उसी हिसाब से आप डीवी कट ऑफ मान लेना, सात या आठ नंबर कम या नौ नंबर कम, ये आप मान सकते हैं, है ना। एक सौ अट्ठासी, सत्तासी या छियासी तक आप मान सकते हैं, ठीक है। और एक सौ पचानवे ही इसमें जो है अंतिम कट ऑफ होगा। अब दोस्तों बात कर लेते हैं इस शिफ्ट का स्कोर घटना तय है। जी हाँ दोस्तों, दोस्तों आपसे एक बता दूं मैं, जो सत्ताईस की पहली शिफ्ट है ना, इस शिफ्ट का स्कोर घटेगा, हंड्रेड परसेंट घटेगा, कोई रोक नहीं सकता और बिल्कुल घटना तय है। सत्ताईस शिफ्ट वाले भी सुन लें, आपको निराश होने की आवश्यकता नहीं है, ठीक है। आपका पेपर जो था चारों शिफ्ट की तुलना में सबसे आसान था, ठीक है। हालांकि मैं ये नहीं कह रहा कि आपका पेपर बहुत आसान था या आप जो है सबने कर दिया होगा, ऐसा नहीं कह रहा मैं, लेकिन जो बाकी और तीन पेपर हैं उनकी तुलना में आसान था, ठीक है। और ये बात आप भी समझ गए होंगे जब आपने सेकंड शिफ्ट के पेपर देखे होंगे, ठीक है ना। सत्ताईस की पहली शिफ्ट के जो भी छात्र हैं, मैं उनसे कह रहा हूँ कि आपने जब सेकंड शिफ्ट के पेपर देखे होंगे छब्बीस सेकंड और सत्ताईस सेकंड के, तो आपको भरोसा हो गया होगा कि हाँ मेरी बात सही है। अगर आपको भरोसा हो गया होगा तो आप अपनी सहमति प्रदान कीजिए और कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताइए कि हाँ सर आप सही बोल रहे हैं, ठीक है ना। आप उसका जीएस देख लीजिए, आपने देख भी लिया होगा, रीजनिंग को देख लीजिए, हिंदी को देख लीजिए, हर लेवल पर सेकंड शिफ्ट का पेपर सत्ताईस की पहली शिफ्ट से जो है हार्ड है और सत्ताईस की जो पहली शिफ्ट है वो चारों शिफ्ट में सबसे आसान रही है। और इस शिफ्ट का स्कोर घटेगा, बिल्कुल घटेगा, और आप भी इसके लिए रेडी रहो, ठीक है ना। पर हाँ इतना याद रखना कि ऐसा नहीं है कि दस नंबर या बीस नंबर घट जाएगा, बीस नंबर तक घटे, ऐसा कुछ नहीं है, है ना। घटेगा, एक लिमिट में घटेगा, ऐसा नहीं है कि ज़्यादा घट जाएगा, है ना। बिल्कुल आप परेशान ना हो, लेकिन घटेगा ये पक्का है। तो दोस्तों ये हो गया आपका आज का वीडियो, वीडियो री एग्जाम पर, और बाकी दिसंबर में आपको इसका डीवी रिजल्ट देखने को मिल जाना चाहिए। और इस भर्ती को लेकर कोई और खबर होगी तो आपको सबसे पहले इस चैनल पर बिल्कुल ऑथेंटिक खबर, बिल्कुल आयोग के अंदर से दे दी जाएगी। बहुत बहुत धन्यवाद दोस्तों। जय हिंद, जय भारत। हमेशा खुश रहिए, मुस्कुराते रहिए।